आकाश्वाणी मध्यप्रदेश से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार नमस्कार समाचारों के साथ मैं धारना सच्देव प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी ने कहा है कि 22 जन्वरी को आयोध्या में राम लला की प्राण प्रतिष्ठा ने देश के करोडों लोगों को एक सूत्र में पिरोया है आज आकाश्वाणी से मन की बातकार करम में श्री मोधी ने कहा कि देश ने इस अफसर पर सामोहिक्ता की अद्बुत शक्ती देखी जो सरकार के विकसित भारत संकल्प का प्रमुख आधार है महिला टुकडियों को करतव्य पत पर मार्च करते देखकर पूरा देश गर्व से भर उठा महिलाओं ने स्वसाहिता समूहों में भी अपना परचम लहराया है उन्होंने कहा कि अब यह पीपल्स पदम बन चुका है प्रधान मंत्री ने 36 गड़ का उधारन देते हुए रेडियो की बदलाव लाने की शक्ति का उल्लेक किया 34 गड़ में रेडियो में हमर हाथी, हमर घोट, कारकरम, आकाश्वानी के अंबिकापूर, रायपूर, भिलासपूर और रायगड से प्रसारित होता है कारकरम में हाथियों के जुंड की दिशा के बारे में जानकारी देकर लोगों को सतर किया जाता है श्री मोदी ने कहा कि दिव में भारत का पहला मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम्स आयोजित हुआ, जहां ऐसे राजिम से भी खिलाडी आए, जिनका दूर-दूर तक समुदर से कोई नाता नहीं था मध्य प्रदेश ने प्रतियोगिता में सबसे अधिक पदक जीते, जहां कोई समुदर तठी नहीं है परिक्षा पे चर्चा दोहजार चोबीस के सात्वे संसकरण के तहत कल 29 जन्वरी को प्रधान मंत्री नरेंद मोधी बच्चों से समबाद करेंगे युमाओ के लिए तनाव मुक्त माहौल बनाने के लिए परिक्षा पे चर्चा प्रधान मंत्री के नितृत्व में बड़े आंदोलन एक्जैम वारियर्स का हिस्सा है प्रधान मंत्री ने आज मन की बात कारिक्रम में भी इस बात का जिक्र किया प्रधान मंत्री ने कहा कि है कारकरम उन्होंने विध्यार्थियों से बात्चीत करने और परीक्षा से जुड़ा उनका तनाव गम करने का मौका देता है उन्होंने कहा पिछले साथ वर्षों में परिक्षा पिचर्चा, शिक्षा और परिक्षा से जुड़े विभिन मुद्धों पर बातचीत का एक अच्छा माध्यम बन कर उभरा है 2 करोड 25 लाग से भी अधिक विध्यार्थियों ने इसके लिए पंजियन कराया है और अपनी बात साजा की है मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव के मुख्या अतित्य में 31 जनवरी को मुरैना में प्रदेश व्यापी रोजगार दिवस कारिक्रम आयोजित किया जाएका इसमें 2 लाग से अधिक युवाओं को विभिन योजनाओं के तहत स्वर रोजगार से जोड़ा जाएका दो लाग से अधिक युवाओं को प्रती महा रिन वित्रन का स्वर रोजगार स्तापित करना है प्रधान मंत्री नरें रमोदी के संकल्पों को पूर्ण करने के लिए इन दोर को सोलर सिटी और सोलर डिस्ट्रिक्ट बनाने हेतु तेजी से कारे किये जा रही है इन दोर जिले में अगले दो महा में घरों, बहुमंजिला इमारतों, व्यवसाइक और द्योगिक संस्थानों शास्की भवनोवादी में 25,000 सोलर पैनल लगेंगे यह जानकारी संसथ शंकरलालवानी की अध्यक्षता में संपन हुए जिला सरिय विकास समन्वे और निगरानी समिती की बैठक में दी गई अभी तक 5,937 भवनों पर सोलर पैनल लग चुके है, इनसे लगबग 41 मेगावाट बिजली मिल रही है अब कुछ समचा संक्षेप में जिला स्तरिय गणित बिज्ञान समाजिक बिज्ञान प्रदर्शनी का आयोजन किया गया और निवाडी जिले में भारत सरकार के सहायक सचिव और अन्य पदादिकारियों ने जल जीवन मिशन के कारियों का निरिक्षन किया और पैजल के संरक्षन गुनवत्ता के समध में चर्चा की इस बुलिटन में इतना ही दीजे इजाज़त नमस्कार